विल्कम टेक्वेटर गुरूप मैं आपको अब विकास आपके अपने चनल में करता हूँ तो आज हम दिलेंगे आपका जो मॉक्ते सरीज नंबर सेकेंड है आपके M3R5 की कुछ most important question है यह आपके जो कि अभी तक आपको कहीं देखने को नहीं मिलेंगे क्योंकि पहली वार एक्जाम है तो यह आपके तरह से हिस्तम guest question के रूप में त्यार होँगा इससे आपको 75-80% chance है आपको paper में समन में आएगा और इसी प्रकार question आपको देखने को मिलेगे ठीक है तो time ना waste करते हुए फटाबट चलते हैं और इसके question को देखते हैं solution करवाते हैं आपको explain करते हैं और मैं पूरे explain कर दूँगा आप बेफिकर रहे हैं आपको सौन माईद है कि question किस chapter से पूछा गया है और किस प्रकार से उसका answer आपको देना है तो question number one आप पढ़ें इस screen पे और comment करके आप बताएं live class चलती है साम को 7 बज़े जोइन किया करें which of default में इस python tuple निम में से कौन सो एक python का tuple है आप देखे python tuples python dictionary और तमाम तरह के python की जो lists होती है ही उनके बारे मैंने आपको बताया था जब theory class आप में फरवरी से classes चल नहीं तब से मैं आपको पढ़ा रहा हूं वालकि python क्लास सबसे पहले हमने start की दो 19 में ही मैंने आपको इसकी पहली दूसरी 30 क्लास start कर दी थी तो चलिए मैं आपको बता देता हूं तो python के जो tuples होते ह लिखा जाता है बिसे के लिए पूछा गया है तो देकिस अभी मैं आपने लिखे लेकिन different क्या है सबसे बढ़ा different है कि इसको bracket में लिखा जाता है या square bracket में लिखा जाता है या कर ले ब्रेसिसम लिखाता है तो यह सबसे most important है या कैसे मालूम पढ़ेगा जब आप python tuples की theory उ यह python tuples के अगर theory आप उठाकर देखेंगे तो मेरे पास देखेंगे तो मेरे पास देखेंगे तो देखेंगे तो देखेंगे python में जो tuples से data structure होता है और tuples में element का sequence होता है और देखें जो main important वो मैं आपको उता दे रहा हूँ tuples के हर item को item या जो भी list हम लेंगे उसको comma से separate किया जाता है जैसा कि आप अगर example देखेंगे तो वहाँ पे आपको सभी में comma से separate किया गया इसमें single है इसमें इसलिए comma नहीं लगाए गया उसके बाद पूरे item को parenthesis के अंदर close किया जाता है ठीक है तो आपको answer के मिल गया parenthesis यानि कि यह bracket आपको देखिया देखिए मैं इसको zoom कर दे रहा हूँ अब इसको आपका answer आपको देख जाएगा तो देखिए इस से close किया जाता है वो single bracket भी हो सकता है double भी हो सकता है वो depend करता है कि कि किस पर काम करना क्या चीज़ उसको ले रहे हैं तो देखिए यहां पर ज इसके अंदर लिखेंगे यह इसकी tuples की पैचान है तो यहां से आपको 7 में आ गया तो answer आप आखी बन करके tick कर देंगे number C कि और किसी में तो आपको ऐसा option दिखने रहा है कीवर्ड यह उसकी यूज करते हैं उसमें हमाँ पस कौन-कौन से कीवर्ड सब लेबर होती है तो function कीवर्ड जरूर त्यार कर ले और यह आपको most important है तो देखिए यहां पर लिखा हुआ मिल जाएगी बिसिकली हाँ तो देखिए यह भी यहां पर एक लिश्ट पड़ी हुई है तो इसमें आप देख सकते हैं तो देखिए यहां पर python की कीवर्ड यहां पर अब लेबल है तो आप देखिए यहां पर def का option भी अब लेबल है फिर दूसरे दूढ़नते हैं कि क्या fun का option अफ लेबल है तो fun का option बिसिकली इसमें आपको फिछला इसमें नहीं दिखिए लेकिन आपका fun का अप्सण भी अवेल होता है और देखते हैं option क्या आपका define बुलबग गया है तो देखिए define का option भी इसमें नहीं कम कीवर्ड दिख रहे हैं आपके और तमाम कीवर्ड ह होते हैं function तो जब आपके जो theory आप देखेंगे उसमें आप उठाकर देखेगा जो मैंने आपको थे इसमें कम कीबड दिखाए गए अगर हम किसी साइट पर माले आपको ले जाते हैं तो देखते हैं हैं महां पको function के कितने कीबड़ सब लेबल हैं उसको मापको दिखाने को इसकते हैं तो देखे सली आप अब को कीबर आपको नहीं मिलेगी देखने को यहां पर ना यापको मिलेगी ना ही डिफाइन म। कउसे इसमें कौन सा धैwarts बाकि define हो गया function हो गया fun हो गया यह सारा चीज़े उप्योग नहीं किया जाता तो option क्या बन जाएगा इसके लिफ्ट बनाई तो option बनेगा आपको लिश्ट दिखाई तो जो भी उसके लिफ्ट बनेगा बनेगा 1.2 का third यानि कि यानि कि function में हम लोग only def keyword का यूज़ करते हैं ना कि fun define और function इन तीनों का हम लोग यूज़ नहीं करते हैं ठीक है तो यतना चीज़ा आपको सवनगा है कि list मैंने आपको दिखा दी यह सारी keyword अगर दियोंगो तो यह सारी function के अंदर हम लोग इंटर करेंगे ठीक है कोसा नमबर तीन है the symbol is used at the beginning of flow chart यानि कि symbols जो हम लोग बताया था ओवल हो गया इस प्रकार का हो गया तमाम तरह के symbols बतायते हैं यहां पर बोला दिए symbol यूज़ और beginning तो beginning और ending यानि कि input और output के लिए यानि कि start और end के लिए जो हम लोग यूज़ करते हैं वो हमारा कौन सा क circle होता है लेकिन वो circle नहीं होता है उसको में oval बोलते हैं circle आपका फूरा round होता है इस प्रकार के oval shape में होता है पिल shape में होता है तो option बनेगा A उसके बाद आपका rectangle diamond या अलग की हम लोग अलग अलग processing और उसके output के अनुसार यूज़ करते हैं तो first जो option बनेगा वो बनेगा A इसके लिए आप C language की वीडियो देखनें उतने भी समझाएगे अब flow chart भी मैंने बताया है python वाली class ना question number four which of the following is an invalid variable नेमने किन में से कौन सा invalid variable है तो variable का एक example दिये गए तो कैसे आप निकालेंगे अच जब इसको आप तभी निकाल पाएंगे जब इसका अब output रख के देखेंगे तो देखें कौन सा basically invalid variable यहाँ पर होना चाहिए जो कि इसके अनुसार है तो देखें वरियेबल जो हम लोग लिखते हैं किस परकार से लिखते हैं वो वरियेबल में कभी भी हम लोग का digit नहीं लिया जागा सबसे पहरे चीज़ तो digit जो होती वो प और बी वाला जो option है आपका वो आपका कौन सा अमान वरियेबल है तो यही आपका जो option होगा अमान होगा बाकी आपके option है वो वरियेबल में ठीक कलाएंगे यानिकि B option बनेगा देखें कि इसमें पहले first से start किया है यह option गलब होगा बाकी यह लिख सकते हैं इस पकार से नहीं लिखना है ठीक है तो इसलिए जो इन्वैलिट वरियेबल आपको कहलाएगा बी ऑप्सन कहलाएगा बकी वरियेबल की आप ठीक लेए उसमें आपको इसका आम से मिल जाएगा 1.5 है वाट विल वी ओपूट आपको बताना है बहुँचा question है इससे पहले वी वाले मॉ condition क्या दिए ए बराबर 12.6 दी है बी बराबर दो दी है और प्रिंट कराना ए डबल फॉरवर्वर्ट लैस बी नहीं कि जब दो बार इसको भाग करेंगे ए और बी को मिलाकर तो option क्या आना चाहिए तो simple सा मैं आपको बता दो इसमें अगर जाब इसको आप लिखेंगे यहा option आपका ठीक भी होगा ठीक है दूसरा लिक कंडिसम ना करना हम दो को double equal to से दो करते हैं तो क्या option मिलता है one मिलता है one को जा हम 6 से बाग करें कितना आएगा 6 आएगा तो option बन जाएगा आपका 6.0 ठीक इस पकार जिसका आप option नहीं लगा सकते हैं तो option बन जाएगा B यहनी क 1.5 का B option आपका ठीक होगा तो चलते हैं इसमें example number है हमारा 1.6 एक list दी गई है suppose list 1 is 132 and what is list 1 into 2 यानि कि जो हमारे पास list अवलेबल है अगर आप यह हिंदी में देखें आपको समन में आएगा यह जो list है इसको हमको print करना है list 1 और उसके बाद list 1 into 2 यानि कि यह जो code है list वाले chapter से आपको पूछा गया है और यह जो इसका जो condition है जो function लगेगा उसको हम लोग बोलते हैं list repetition repetition इसको बोलते हैं जो function यहां पर use हो रहा है start to इसका मतलब है यानि कि जो भी हम print करेंगे उसको वो as well as repeat कर देगा यानि कि जो हमने list बनाई है तो इसका output कि इस प्रकार स प्रकार से list के अंदर महारे पास क्या है पहले हम में लिए 1,3,2 अगो कितना condition बोलाई start to यानि कि दो बार तो इसका एक बार और हूबा हूँ इसकी copy आपको मिल जाए यानि कि 1,3,2 बंद हो जाएगा तो यह option देखे कहां दिया गया option number 3 में दिया एक दो 3 sorry option number कितना है आप हम टिक कर देते हैं तो देखे कौन सो option इसका ठीक हो जाएगा इस question का option मनेगा number 2 यानि कि यह list को repeat करता है अब यहाँ पर star माने तीन होता तो इसको हम तीन बार एक तीन दो लिख देते है चार होता तो चार बार इस परकार से इस condition कहते है list repetition यानि कि list को repeat करना ठीक है तो इस इसके अनुसार option मनेगा यह theory मैंने जो पढ़ा यह उसमें दिया होगा बाकि अगर आप ग्यांपल भी देखेंगे यहाँ पर इसको list repetition कहा जाता है देखें यहाँ पर ग्यांपल अगम ने यहां से श्टार तीन किया तो इसने तीन बार वही condition आपको प्रिंट करके दिखा ठीक है question number है हमारे पास seven तो इसको option भी टिक कर ले seven number है which of the following is the correct identify the right way to close file को अगर हमको close करना है किसी फाइल को बंद करने के सही तरीका कौन सा है close bracket में file file.close और से फरे परेंट हासी लगा दिया file.close तो 1.7 का देखेंगे option बनेगा जब भी हम python में को फाइल को close करते है उसक dot close उसके बाद हम लगाते है परेंट है तो option बनेगा 1.7 का बी easy question है एरत नमबर अच्छा question है identify the correct sequence of the step रजाना प्रोगाम यानि कि जब पाइता में प्रोगाम को रण करते हैं तो step by step process क्या होता है हम तो क्या करते हैं आप software open करते है आप प्रोगाम के जो condition दी होती है डिसन subsection जो भी होती है वो condition लिख देते हैं और या उसको save करते हैं या directly आप execute कर देते हैं तो कैसे वो आपका step by step करता है काम यानि कि पहले हम क्या करते हैं जब भी हम को हमको program run कराना होता सबसे पहले हम software को open करते हैं तो उसके बाद हम क्या करते हैं software को code देते हैं यानि कि हम coding कर तो सबसे पहला जो option होगा वो coding से start होगा तो पहला तो option होगा code करते हैं ठीक है पहले हमने coding कर ली उसके बाद हम क्या करते हैं उसको compile करके देखते हैं कि हाँ वो program ठीक है कि नहीं है ठीक है वो program आपका condition जो आपकी चेक करेगा step by step line जो चेक करेगा वो फिर आप compile करने के को loader होते हैं वो आपके program को पूरा एक एक लाइन को चेक करते हैं कि आपके program ठीक है कि गलत है तो उसके बाद हमारा process होता है link और loading का उसके बाद का जो process होता है execute होता है हाँ कि यह आपका execute होगे आपका program ठीक है तो आपका output आ जाएगा अगर error होगी तो वहां से terminate हो date का कौन सा बनेगा CD के पहले हमने coding की इसको compile किया F5 से फिर उसका link loading हुआ आपको फिर execution हुआ ठीक है तो इस परकार से पूरा process चलता है तो option बनेगा ती नंबर question no.9 what will be output of the following Python code एक code दिया है आई बराबर 1 while true if i percent double equal to 0 break किया यहां पर देगे loop का program है basically break की condition है लगी है print किया 1 i plus plus i plus equal to 2 तो इसको जो हम लोग लिखेंगे तो देखिए किस पकार से यह basically काम करेगा देखिए मैं बता रहा हूँ आपको तो देखिए सबसे पहले तो है पहले एक तो लिखाई जाएगा उसके बाद हम double equal to 0 है तो एक में जब हम एक जूड़ेगा यहां पर पहले दो हो जाएगा ठीक है फिर दो में दो जूड़ेगा फिर उसके बाद जो हमारा i बराबर 1 है एक जूड़ेगा यानि कि 2 में तीन हो गया यहां पर देखिए किस पकार स पांच फिर आठ फिर आपके कंडिशन जो आएगी एर्स के बाद क्या हो जाएगी स्वरी यह option ने होगा option नमबर आप तीन वाला आएगा यह यह सही option होगा पहले हमारा दो जूड़ा यहां पर फिर तीन फिर आपका साथ फिर नौ फिर तो ग्यारा तो वह 1.9 को उप्शन करने है एक लूप चला है continuous आगे चलते हैं लास्ट कोस्टन इसका नमबर टेन यह आपका टेन नमबर और पाइथन आर्यानिकी पाइथन के जो कीवर्ड्स हम लिखते हैं यह से कीवर्ड लगी है यह कीवर्ड जो भी लिखते हैं तो उनको लोगर केस में लिखते हैं अपर केस में लिखते हैं यानि कि पहला लेक्टर लिख दिया आपने ब्रेक फिर उसके अदिल इस परकार से या लिस्ट लिख रहे हैं तो आप लिखते हैं यह पूरा तो किस परकार से लिखा था क्या कंडिशन ठीक होगी तो सिंपल सा है आपका नन ऑफ दी अब आवाएगा इ पूरे अपर केस में भी ने लिखा जाते हैं और पूरे लोर केस में भी ने डिपेंड करता है अब लिखना तो कभी कवार हमारा लिष्ट इस परकार से भी ठीक होता है और तमाम तरह से आप लिख सकते हैं तो डिपेंड करता है कौन सा कोड है कैसी उसकी लेंग्वेज है क capital में कुछ code होते हैं जो उनको हम अपर case में भी लिखते हैं तो दोनों चीजे यहां पर लागव होती हैं print को देखे हम लिखते हैं capital में सारे तो none of the above इसमें option जो है हमारे पास बनेगा तो चलते हैं true and false में mock treasury number second it is mandatory to have main function in python नहीं python में क्या हमको main function लगाना निवार होता है तो देखे इसके लिए theory आपको दिखाते हैं तो देखे यहां पर लिखा गया है is python is not necessary to define main function every time you write a program this is because the python interpreter executes from the top of the line unless specified function defined तो बिना main function के हम python में किसी भी program को execute कर रखते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है option क्या बन जाएगा आपका it is mandatory to define function is called तो यह option मन जाएगा false यह आप बोला है कि अनिवार होता है नहीं होता है तो option मन जाएगा false ठीक है तो पहला option मनेगा false बिना main function के भी आप इसमें execute and कर सकते हैं question number second आपका है flowchart were introduced by and used by frank gilbert यहनी कि flowchart जो हमारा paste किया गयता है वो franklin के अनुसार किया गयता है तो बिल्कुल ठीक है the process of drawing a flowchart of algorithmic is called flowcharting यानि कि जो हम flowchart बनाते है उसका जो process होता बनाने के algorithmic होता है उसको हम लोग कहते है flowcharting और a flowchart is nothing but a pictorial represented of algorithmic तो क्या यह सही option है तो बिल्कुल ही सही है ग्राफिक एक तरह से picture का view आपको देता है वोबल हमने लगाया इसके बाद हमने ट्रिकोन लगाया या पिरामिड लगाया कुछ भी हम use करते हैं यहां पर ते एक तरह से आपको algorithmic तो आपको बताता ही हां कि हमने यहां से start किया यहां processing किया यहां output लिया हमने और एक तरह से वह pictorial के रूप में आपको representation देता है तो ब आपको six into one double into three का option क्या आएगा six आएगा तो बिल्कुल सही है पहली बात तो अभी आप स्कोर मैं अभी आपको उसका output दिखाता हूं निकालके तो देखे कि यहां पर इसका output क्या आना चाहिए तो आप अब live देख लें तो हम देखते हैं यहां पर six into one double into six three लगाते है और output क्या है आपको six आएगा यह आपसे पूछा गया तो condition क्या है बिल्कुल ठीक है question number five है यहां पर list object are mutable that is we can change the content यानि कि list object परसपर है यानि जब हम content को बदल सकते है यानि कि list object mutable होती है ताक कि हम उसको बदल सके यानि उसको हम content को बदल सके तो बिल्कुल ठीक है option बनेगा true question number six है dir यहां पर एक function दिया built-in function monitor the item is the name space of the main module निकि यह यह जो डियर function है built-in function होता है है आपका mooc module के name space में item पर नजार रखता है तो बिल्कुल ठीक है यह भी condition इसके लिए आपको से function के theory बगरा पढ़ने पड़ेगे तो यह सब answer आपको वहां से निकल जाएंगे इस अब यह module बगरा के question है object बगरा के तो यह से डिफेरेंट देंज के लिए आप उसके रखना पड़ सकता है module के रूप में कार करता है और जो भी module programming पर आपका code को अलग-अलग हिस्तों में वाजित करने की एक तखनीकी आपकी होती है तो क्या यह option ठीक है तो बिल्कुल सही है कोई भी हम पाच्छन की जब file को हम save करते है तो आपकी इसी file में save होती है और वह एक तरह से modular programming तखनीक आ seek method है मैंने आपको इसके बारें पढ़ाई थी theory में seek method जो है आपका set the current of file position in a file stream the seek method also return the new position तो बताए क्या option होगा basically true होगा क्योंकि seek position जो आपके होती है current position आपको देती है और value return भी करती है आपको ऐसे new position आपको provide कराती है तो option क्या मैंनेगा true option no.9 है by using function function हम यहाप यूज कर रहे हैं by reshape function को यूज कर रहे हैं यहाप और we can change the shape of the numpy array in python तो क्या हम reshape को यूज करते हुए क्या हम numpy में कोई जो भी shape हम बनाना चाहरे हैं क्या हम उसको change कर सकते हैं इस code का निउसार जो हम numpy यूज कर रहे हैं python में तो बिल्कुल ठीक है हम बिल्कुल भी इसको change कर सकते हैं उसका function ही है यह जो reshape of parenthesis जो हैं पर लगा हुआ है यह numpy का ही array का function है ठीक है तो option बनेगा true 2.10 है compiler report all error with line number and produce faster object code than interpreter यानि कि compiler line number के साथ सबी error को report करता है और तेजी से object code को interpret बनाता है तो बिल्कुल ठीक है यह भी राइट है condition जो आपका compiler होता है वो आपके सभी error को check करता है और देखता है कि हां कौन सी line में fatal error आई है कहां पे कौन सी line error आई है वो आपको फटा फट एक ही second के अंदर जैसे ही आपने execute किया program को उसके बाद ही वो आपको तुरन आउट ने बत करते हैं अब इसको देखिए आपको तुरन बता देगा कि यहां इसमें कोई error आई है यह list मेंने के error इस पकार किया गई program आपका ठीक होगा तो किस पकार से आपका print हो जाएगा इस पकार से 9 x 6 किया तो 54 आपका print हो गया तब कोई error आपकी नई आई है कि within second में वो आपको execution दिखाएगा यहने कि first object करता है दिमें दिमें अपने continue त्यारी भी करते रहें ठीक है तो thank you for watching